आप सुन रहे हैं HORROR KAHANI सुनील के साथ। 25 साल नौकरी करने के बाद मेरा ट्रांसफ़र हुआ रणथंभौर नेशनल पार्क सवाई माधोपुर में। कहते हैं ना कि होने को कोई नहीं टाल सकता, होनी तो होके ही रहती है। मैं शाम होने से पहले ही रणथंभौर पहुंच गया। पहुंचते ही नौकर आया और मेरा बैग उठाकर सीधा रूम में रख दिया और चला गया। मैंने थोड़ी देर आराम किया और सूरज ढलते के वक्त छत पर गया। सनसेट का वक्त और दूर दूर तक हरा भरा जंगल, बड़ा ही खूबसूरत नज़ारा था। मगर जंगल जितना हरा भरा दिखता है, अंदर से उतना ही खतरनाक भी होता है। इससे पहले मैंने 25 साल फॉरेस्ट में ही काम किया, मगर इस जंगल की शांति कुछ अलग और बड़ी अजीब सी थी। मैं थोड़ी देर वहीं छत पर टहलने लगा। छत पर टहलते टहलते मुझे लगा जैसे कोई सीढ़ियों से ऊपर आने वाले दरवाजे के पीछे से मुझे देख रहा हो। मैं टहलते टहलते रुका। जैसे ही उस दरवाजे की तरफ अपनी गर्दन घुमाई, दरवाज़ा मेरी आंखों के सामने जोर से अपने आप बंद हो गया। इस तरह अचानक दरवाज़ा बंद होना मुझे थोड़ा अजीब लगा, पर मैं दरवाजे की तरफ गया और दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, पर वो खुला नहीं। मैं छत पर आगे की तरफ गया और नीचे लॉन में नौकर को देखा और कहा, ये दरवाज़ा खुल नहीं रहा, तुम आओ और अंदर से खोलो, शायद अंदर से लॉक हो गया हो। नौकर से कहते ही मैंने जैसे ही दरवाजे की तरफ देखा, दरवाज़ा अपने आप खुल गया। मैं दौड़ता हुआ गया, दरवाजे के पीछे देखा तो कोई दिखाई नहीं दिया। इतने में ही घर का नौकर भी सीढ़ियों से ऊपर आता हुआ दिखाई दिया। मैंने उससे पूछा कि यहाँ कोई और भी रहता है क्या, या कोई आता जाता हो? नौकर ने साफ इनकार कर दिया। रात का खाना लाते ही नौकर भी अपने घर चला गया। मैंने खाना खाया और कुछ फाइल्स निकाल के देखने लगा। मैं अपने काम में खोया हुआ था कि मेरा ध्यान एक आवाज़ से डाइवर्ट हुआ।
मैंने पहले रूम में चारों तरफ नज़र दौड़ाई, समझ आया कि आवाज़ बाहर से आ रही है, तो उठ के रूम से बाहर गया। चारों तरफ देखा मगर कोई दिखाई नहीं दिया। मैं उस आवाज़ को गौर से सुनता हुआ उसका पीछा करते करते नीचे ग्राउंड फ्लोर पर आ गया। मैंने थोड़ा और ध्यान से सुना तो आवाज़ नीचे फर्श के अंदर से आ रही थी। मैंने झुक के कान फर्श से लगाया तो मेरे कानों पर एक आवाज़ पड़ी और साथ ही लाइट चली गई। मैं डरा हुआ था, उठ के फ़ोन की टॉर्च जलाई और सीधा अपने रूम में आ गया और बस सुबह होने का इंतज़ार करने लगा। सुबह हुई और होते के साथ ही जब नौकर आया तो आते ही सबसे पहले उससे वहीं लेके गया जहां फर्श से आवाज़ आ रही थी। मैंने नौकर से कहा कि यहाँ से मेट को काट कर हटाए। नौकर ने मेट फर्श से हटाई, देखा तो भौहें हैरानी से सिकुड़ गई। मेट के नीचे फर्श को देखने से लग रहा था कि फर्श पर पैच वर्क किया गया हो। शायद इस मार्बल के नीचे कुछ ना कुछ जरूर हो। मैंने नौकर से पूछा, यहाँ पहले कुछ गड़बड़ हुई थी या मतलब कोई अनहोनी हुई थी क्या? नौकर ने कहा, साहब मैंने यहाँ कई बार एक बच्चे को घर में घूमते देखा है और आपसे पहले भी कई फॉरेस्ट ऑफिसर की यहाँ बदली हुई थी, मगर वो सब एक रात के बाद ही इस घर में रुकते ही नहीं थे और जाते जाते बस यही कहते कि इस घर में एक बच्चा है जो मार देगा। ये बातें सुनते वक्त मैं नौकर के चेहरे पर डर साफ साफ देख पा रहा था, मगर मुझे उसकी बातें सुनकर बड़ा मज़ा आ रहा था। अब तो मेरे अंदर उस बच्चे से बात करने की चाह उठने लगी। नौकर ने मेट वापस लगाई और चला गया। इतने बड़े घर में देखने लायक बहुत कुछ था, पर मेरी नज़र बस वहीं मेट पर टिकी रही।
रात होने का बेसब्री से इंतज़ार करने लगा मैं। रात हुई, नौकर ने खाना रखा और चला गया। मैंने खाना साइड में कर वहीं नीचे ग्राउंड फ्लोर पर गया और मैट हटाई। उस मार्बल को वहां से हटाया तो मेरी आंखों के सामने एक कॉफिन था। मैं जैसे ही उसे खोलने लगा, एक हवा धीमे से मेरे कान पर गिरी। मैं समझ गया था कि वो बच्चा यहीं है और यहीं मेरे आसपास ही है। मगर मैं सनकी और गुस्से वाला था। मैंने ना इधर देखा ना उधर, बस उस कॉफिन के कवर को खोल दिया। खोलने पर उसमें मुझे एक कंकाल दिखाया। देखने से लग रहा था मानो किसी बच्चे का कंकाल हो। उसे देखते देखते मैं इतना खो गया कि अब तो बस उस बच्चे से जंग लड़ जाऊं और देखूं कि आखिर मुझे मारता कैसे है। मैं अब रोज रात को उस मैट को हटाता और उस बच्चे से बात करने की कोशिश करता, मगर रोजाना सिर्फ उसकी हंसी ही सुनाई देती। दिन ब दिन उस बच्चे को लेके मेरा गुस्सा बढ़ता ही जा रहा। मेरा नौकर भी मेरा उस घर में अजीब बर्ताव से वाकिफ था। कुछ रातें निकल गई, मगर आज की रात बहुत अलग थी। रात होते ही मैंने पूरे घर की लाइट बंद कर दी और मैट हटाई। उस कॉफिन के चारों तरफ एक एक मोमबत्तियां जलाई और बैठ के बस उस कॉफिन की तरफ देखता रहा। कुछ देर तक कुछ ना होने पर मुझे गुस्सा आया और कॉफिन की तरफ देख के कहा, मैं अच्छे से जानता हूं तू यहां है, तू यहीं है। मैं तो तुझे देख नहीं पा रहा, मगर तू मुझे देख पा रहा है। तू चाहता क्या है? हाँ बता, अरे बता ना, क्यों घूमता रहता है तू यहां वहां? देना जवाब। अच्छा तू यहां है तो चल जल्दी से मुझे कोई इशारा कर, जल्दी, कम ऑन कम ऑन। इतना बोलते ही कॉफिन का कवर जोर से खुला और एक आवाज आई। मेरी खुशी का ठिकाना ही ना रहा उस हंसी को सुनकर। मैं, ओह तो तू आ गया यार, तू आ ही गया है तो फिर बता ना तू चाहता क्या है? बड़ा इंतजार करवाया तूने मुझे। अच्छा पहले ये बता किस तरफ है तू? मोमबत्ती की रोशनी में 10 कदम दूर दीवार पर लगा पर्दा हिला। मैं उठ के धीरे धीरे पर्दे के करीब गया। जैसे ही पर्दा हटाया तो सामने एक बच्चा था। सर से खून बह रहा था उसके, बड़ी सी आंखें लिए मेरी तरफ देखता रहा। उसके हाथ में खून लगा चाकू भी था। मैं कुछ करता या बोलता उससे पहले ही मेरी आंखों के सामने ही वो गायब हो गया और चाकू वहीं गिर गया और एक मोमबत्ती बुझ गई। अंधेरा थोड़ा और बढ़ गया। मैंने चाकू उठाया और कहा, अरे यार मारना चाहता है तो यूं ही मार दे, इसे क्या कर रहा है तू? <laughs> अच्छा तो तू अपने शिकार के साथ खेल रहा है, हाँ? और एक आवाज आई। देखा तो कोफिन से जो कंकाल था, ऐसा लग रहा था जैसे वो बच्चा अपने कंकाल के साथ खेल रहा हो। मैंने धीरे धीरे कोफिन की तरफ अपना हाथ बढ़ाया। बस हाथ बढ़ा ही रहा था, मेरे पीछे से शायद उस बच्चे ने ही जोर से चिल्लाया। तीनों मोमबत्तियां भी बुझ गई। पीछे से मेरे कान पर एक धीमी सी फूंक आई। मैं <laughs> <laughs> ओह, तू ऐसे डरा के मारता है तू? हाँ, ऐसे ही डराया था ना तूने पहले वाले ऑफिसर्स को भी, पता ना ऐसे ही किया था ना। <laughs> पर मैं इससे कैसे मरूंगा? मैं बताऊं तुझे, मैं बताऊं कैसे मारते हैं। तू क्या मारेगा, ले मैं बताऊं तुझे कैसे मारते हैं। और मैं गुस्से में इतना पागल हो चुका था कि उस चाकू से धीरे धीरे अपने हाथ की नसें काटने लगा। देख, ऐसे तड़पाया जाता है, ऐसे मारा जाता है। तूने बाकी ऑफिसर के साथ भी ऐसे ही किया था क्या? और मेरे कानों पर एक आवाज आई। धीरे धीरे काफी खून बहने के कारण मैं फर्श पर गिर गया। इतने में ही घर की लाइट जली। सामने देखा तो नौकर था और धीरे धीरे मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। जब आँख खुली तो ये नया दिन था और मैं हॉस्पिटल में था। मेरे नौकर ने मुझे वक्त पर अस्पताल पहुंचाया। मैंने उससे पूछा कि तुम आधी रात को वापस घर क्यों आए? तो नौकर ने कहा, साहब, आपके यहाँ से निकलने के बाद जब मैं घर पहुंचकर सोने लगा तो नींद आते ही एक बुरा सपना देखा जिसमें आप उस बच्चे से बातें कर रहे थे। मैं उस बच्चे को आपके चारों तरफ घूमता हुआ देख रहा था। अचानक इससे मेरी आंख खुल गई और आंख खुलते ही एक आवाज सुनी। मुझे लगा कि आपकी जान खतरे में है और मैं तुरंत आपके पास आ गया।
आज मैं जिंदा हूँ तो मेरे नौकर की वजह से। एक दिन बाद मुझे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया गया। सीधा घर आया और अपना सामान पैक कर वहाँ से हमेशा के लिए चला गया। कुछ दिन बाद उस घर का दरवाज़ा खुला। ये एक नया फॉरेस्ट ऑफिसर था और पहली ही रात उसने एक आवाज़ सुनी।